आज मैं आपको शनी की साढ़े साती से बचने के कुछ उपाय के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ शनी देव से ना डरे शनी देव नियाई के देवता और कर्म फल दाता डंडनायक भी कहे गए है तेश शाल बाद शनी के मकर रासी में प्रवेश के साथ ही कुमर रासी वालों की साढ़े साती सुरू हो जाएगी ऐसे में सनी देव की तरशी दृष्टी से बचने के लिए आपको शनी वार के दिन कुछ उपाय करने शाहिए जैसे कि शनी वार के दिन सुर्योदे से पहले उठे और नित्य क्रियाओं से रिवित होकर अश्नान करे उसके बाद सुधर वस्तर धारन करे फिर एक पात्र में जल लेकर उस जल में थोड़ा सा तिल डाले और उस जल को पीपर के जड़ में जाकरके डाले ओ शन शन शराय नहां इस मंत्र का जब करते हो यदि सुर्यास्त के समय पीपर के पेड़ के पास दिये जलाए जाए तो शनी देप की करपा दृष्टी होने लगती है वो प्रशन होते हैं पेड़ किसी मंदिर में लगा हो अगर ऐसे पेड़ के सुर्यास्त होते समय दिये जलाए जाए तो शनी के महादोस्त शमाप्त होने लगते हैं शनी बार के दिन सुवह उठकर अशनान करे उसके बाद एक कटोडी तेल से भड़े और उस तेल में अपना चेहरा देखे और फिर उस तेल को शनी बार को ही किसी गरीब या जिसे जरूरत हो उसे दान कर दे वैसे भी सनी बार को तेल का दान करना या शनी देव को तेल चढ़ाना इससे सनी देव अती प्रशन होते हैं या सनी देव को प्रशन करने के अचुक उपाय बताये गया है अगर आप फूल नहीं चढ़ा सकते दीप नहीं जला सकते और शुबह तेल दान भी नहीं कर सकते तो आप रुद्राक्ष की एक माला ले और उस माले से 108 बार शनी देव के इस मंत्र का जब करे मंत्र ओम शंग शनह चराय नवा इस मंत्र का जब करने से शनी देव की कृपा सहनी देव ने हनुमान जी को वचन दिया था कि जो आपकी पूजा करेगा मेरी भी कृपा दुश्टी उससे हनुमान जी कि कृपा दुश्ट करे को और पाठ क्रिपार इससे हनुमान 먹고 कृपा और शनी देव की भी कृपा दिश्टी बनी रहेगी। सनी देव को निले रंग के पुश्प चड़ाए। शनी बार को दान पुन्य करने से भी शनी की कृपा बनी रहती है। इसके अलावा मन को साफ रखे, गलत विचार मन में ना लाए और किशी पर अत्याचार ना करे, दूसरों की मदद करे। शनी देव नियाय के देवता है, ऐसे में वो अपने भक्तों के साथ हमेशा अच्छा ही करते हैं। अक्सर लोगों की आते होती है कि वो जानवरों को मारते और पिटते हैं। जबकि ऐसा करना हर लिहास से गलत है। जानवरों को परतारित ना करे क्योंकि ये करना सास्त्रों में भी पाप माना गया है। ऐसा लोगों को शनी देव कभी भी उसको माफ नहीं करते। इसलिए सनी बार के दिन काले कुट्टे को रोटी खिलाए, काली गाय की पूजा करे, काली चिटी को आटा डाले, काली मचली को आटा की गोली जैसे शनी देब को परसन करने के उपाय बताया गये हैं तो यह जनकारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरू बताए हमारे चैनल पर अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में वेल आइकन घंटी दबाएं, लाइक करें, शेयर करें, सुखी रहें और स्वस्त रहें, जैस्रे जैक्रिशन, धन्यवाद